नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने channel online and offline Gyan में। दोस्तों, कुछ नोटिस ग्रुप डी को लेकर, alp टेक्नीशियन को लेकर, जो जीडीसी की भर्ती है उसको लेकर आप लोगों के लिए वायरल हो रहे हैं। कुछ बच्चों ने मुझसे एक्सपेक्टेशन की है कि मैं आप लोगों को क्लैरिटी दूं। दो घंटे पहले कुछ बच्चों ने नोटिस शेयर करना शुरू किया था। देखो भाई, आप लोग जानते हैं मेरे चैनल पे बिल्कुल जो आप लोगों को इन्फॉर्मेशन मिलती है वो बिल्कुल ऑथेंटिसिटी के साथ मिलती है। अगर आप लोग मुझसे कनेक्टेड हैं तो आप लोगों को चैनल पे वही चीज़ ऑथेंटिसिटी के साथ ही मिलेगी। व्यूज़ की इतनी भूख नहीं है, अगर होती तो यह वीडियो दो घंटे पहले आप लोगों को मिल जाती दूसरों से पहले। लेकिन जब तक क्लियर नहीं करूँगा अपने आप को, अपनी अपनी अस-, असमंजस की स्थिति को क्लियर नहीं करूँगा तो आपको भी असमंजस की स्थिति में डाल दूंगा। तो मेरे चैनल से कनेक्टेड है तो थोड़ा सा पेशेंस रखा करो। अगर चीज़ें ऑथेंटिक होगी तो आप लोगों को सही वे में इंफॉर्मेशन दूंगा। अब देरी ना करते हुए सबसे पहले बात करते हैं ग्रुप डी की। आगे बढ़ने से पहले देखो भाई, ये तो क्लैरिटी है, डिपार्टमेंट वैकेंसीज देगा और आप लोगों की वैकेंसीज आप लोगों से कोई नहीं छीन सकता, क्योंकि ज़रूरत बहुत है रेलवे में। Either it is group D, NTPC हो, इसके अलावा आप लोगों का आरपीएफ हो या फिर alp टेक्नीशियन हो, डिपार्टमेंट को ज़रूरत है और वो वैकेंसीज एक एंड मूवमेंट पे इलेक्शन के आप लोगों को निकाल कर देगा। रेस्ट डिपार्टमेंट पे डिपेंड करता है। वेट करते करते बच्चों की एज ख़त्म हो गई है, अब क्या कर सकते हैं, डिपार्टमेंट की जो मंशा है उसी के अकॉर्डिंग वो जो है चलेगा। अब हो गई बेकार की बातें, अब आते हैं मेन नोटिस पे। सबसे पहले ग्रुप डी को लेकर ही बात कर लेते हैं। देखो भाई, कुछ चेंज हुआ है ग्रुप डी में, क्या हुआ है अभी आपको बताता हूँ, लेकिन आप लोग जानते हैं अब नॉर्मल दसवीं पास वाला बच्चा ग्रुप डी की जो वैकेंसीज होती है लेवल वन की, उसमें फॉर्म नहीं फिल कर पाएगा। उसके पास या तो आईटीआई होना चाहिए या अप्रेंटिस होना चाहिए, ये बात आप भली बात ही जानते हैं। एक और क्राइटेरिया होता है दसवीं के बेस पे अप्लाई करने का, जिस पर मैं ऑलरेडी बात कर चुका हूँ। अगर वो पर्टिकुलर पोस्ट आती है तभी बच्चा अप्लाई कर पाएगा। अब ये चेंजेस क्या हुए वो आप लोगों को बता देता हूँ। थोड़ा सा ये कहूँगा कि संतुष्टि वाली खबर नहीं है, मतलब बहुत ज़्यादा अच्छी खबर भी नहीं है और बहुत ज़्यादा बुरी भी नहीं है। आप जानते हैं हंड्रेड परसेंट वैकेंसीज लेवल वन की जो पोस्ट होती है वो आप लोगों की ओपन मार्केट में आती है, लेकिन डिपार्टमेंट ने ऑफिशियली एक चेंज किया है कि अगर आप लोगों के लिए अब वैकेंसीज आएगी तो नाइन्टी परसेंट तो वैकेंसीज होगी ओपन मार्केट में और दस परसेंट जो वैकेंसीज होगी वो ये जो है अंदर ही डिपार्टमेंट से उठाएगा। समझ गए मैं क्या बोलना चाहता हूँ? ये मैं अपनी मर्जी से नहीं बोल रहा, ये डिपार्टमेंट ने जो क्लैरिटी दी है वो आपको बता रहा हूँ।
90 परसेंट जो वैकेंसीज है वो ओपन मार्केट में आएगी और 10 परसेंट वैकेंसीज जो रिजर्व रखी जाएगी वो रखी जाएगी इंटरनल डिपार्टमेंट में जो होते हैं लोग उनके लिए। और ये जो भर्तियां होगी जब नोटिफिकेशन आएगा तो आप लोगों को क्लैरिटी मिल जाएगी। अब ऐसा डिपार्टमेंट ने क्यों किया है? ये इसलिए किया है क्योंकि पिछला हाल आप लोगों ने देख ही लिया होगा, कितनी बड़ी संख्या में जो भर्तियां हैं वो खाली गई, बच्चे प्रॉपर तरीके से पोस्ट को एक्वायर नहीं कर पाए। तो यही अपडेट थी ग्रुप डी को लेकर। ज़्यादा चर्चा आप लोग पढ़ सकते हैं, फुल नोटिस है इसका, ऑफिशियल साइट पे भी आप लोगों को मिल जाएगा। अब आते हैं भैया एक और नोटिस पे, जो टेंडर का नोटिस है। बहुत बड़ी संख्या में बच्चे रिक्वेस्ट कर रहे थे कि इस पर क्लैरिटी दूं कि सर जी एक्चुअल में है क्या। देखो भाई, सबसे पहले देरी नहीं करूंगा, पहले ही क्लियर कर दूं, ये नोटिस वो नहीं है जो आप लोग समझ रहे हैं। बच्चों ने बोला कि सर जी alp टेक्नीशियन की भर्ती को लेकर एक टेंडर का नोटिस जारी हुआ है, प्लीज़ क्लियर कीजिए। आप लोगों को बता दूं, ये जो टेंडर जारी हुआ है ये आरआरसी की तरफ से जारी हुआ है और जो आप लोगों की alp टेक्नीशियन की ओपन मार्केट की भर्ती होती है उसका टेंडर जारी करता है आरआरबी। alp टेक्नीशियन का जो एग्ज़ाम आप लोगों का आप अकॉर्डिंगली जो कंडक्ट करवाया जाता है प्रॉपर तरीके से, वो आरआरबी प्रॉपर तरीके से रेगुलेट करती है। तो ये जो है यहीं पर आप लोग समझ लीजिए कि ये आप लोगों का नहीं है, यहाँ पर लिखा भी हुआ है जीडीसी का, तो ये टेंडर ओपन मार्केट का टेंडर नहीं है। आशा करता हूँ आप लोग समझेंगे। इसके अलावा आप इसकी वैल्यू देख लीजिए, जो alp टेक्नीशियन की भर्ती होती है उसके टेंडर की वैल्यू बहुत बड़ी संख्या में होती है, ठीक है। इतना छोटा अमाउंट 40-50 लाख का अमाउंट नहीं होता टेंडर के लिए, बहुत बड़ा अमाउंट होता है क्योंकि मल्टीपल सेंटर्स होते हैं। तो एक शब्द में बोलूँ, ये टेंडर उसका नहीं है जो आप लोग अभी समझ के बैठे हैं, alp टेक्नीशियन की जो ओपन मार्केट की भर्तियाँ होती हैं। आशा करता हूँ मेरे द्वारा दिया गया यह पॉइंट आप लोगों के लिए क्लियर है। और ये जो नोटिस है ये बिल्कुल ऑफिशियल है, ये ऑफिशियल साइट पे आप लोगों को टेंडर जीडीसी का देखने को मिल जाएगा। ये दो मुख्य पॉइंट थे जो मुझे आप लोगों को क्लियर करके देने थे। मैं इतना आप लोगों को बोलूँगा, भर्तियाँ आएगी। आप लोगों की अगर एज है तो आप लोग प्लीज़ अपने आप को मजबूत करके रखिए, प्रिपरेशन करते रहिए, प्रिपरेशन आप लोगों की व्यर्थ नहीं जाएगी, ठीक है। जिस दिन भर्ती आ गई उस दिन आप लोगों को पता चल जाएगा कि हमने समय व्यर्थ किया है या नहीं किया। प्रीवियस पेपर जितना हो सके उस टाइम पर देखो, बहुत मदद मिलेगी आप लोगों को प्रीवियस पेपर से। उसके बेसिस पे आप अपने आप को जज कर पाएंगे कि हम प्रीवियस पेपर के बेस पे क्या-क्या पढ़ें और क्या-क्या ना पढ़ें। प्रीवियस पेपर्स के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, जाकर एक बार रेफर कर लेना। इसके अलावा कोई भी ऑफिशियल अपडेट आती है मेरे चैनल पे थोड़ा सा पेशेंस रखना, थोड़ी सी लेट इन्फॉर्मेशन दूंगा लेकिन सटीक इन्फॉर्मेशन दूंगा, ताकि किसी भी असमंजस की स्थिति में आप लोग ना रहें और आप लोगों को सही गाइडेंस सही तौर पे मिलते रहें।
बाकी एक Telegram चैनल का लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। अगर आप आईटीआई के बच्चे हैं, रेलवे के एस्पायरेंट्स हैं या आईटीआई नौकरी के एस्पायरेंट हैं तो आप लोग उसे ज्वाइन कर लीजिए। बारह हज़ार से ऊपर बच्चे हैं उस पर और आपस में एक दूसरे से बातें करते हैं ढाई हज़ार वाले ग्रुप में और अपनी अपनी समस्याओं का निदान वहाँ से पा लेते हैं। ठीक है, मैं एक चीज़ और बोल दूँ, मैं ये नहीं बोलूँगा कि जनवरी में भर्ती आएगी या फरवरी में भर्ती आएगी या मार्च में भर्ती आएगी। भर्ती हंड्रेड परसेंट आनी है, कोई नहीं रोक सकता। लेकिन डिपार्टमेंट जो है भर्ती इलेक्शन के टाइम पर पूरी उम्मीद है कि आप लोगों को दे। वैसे तरसा दिया है रेलवे ने, चार साढ़े चार साल हो गए, बच्चा भी तरस गया है, बच्चे की एज निकल गई है, अब बर्दाश्त नहीं हो पाता उस बच्चे से कि क्या उम्मीद लगाएं हम डिपार्टमेंट से। लेकिन भर्ती आएगी उस टाइम पे आपको परेशानी ना हो, इसलिए पहले से अपने आप को मजबूत रखें। अपना सी बी टी वन का पोर्शन, सी बी टी टू के पार्ट ए पार्ट बी का पोर्शन मजबूत करके रखें ताकि आने वाले टाइम पे आप लोगों को परेशानी का सामना ना करना पड़े। ठीक है, alp टेक्नीशियन के पेपर्स डिस्क्रिप्शन में है, इन नोटिस को Telegram पे शेयर कर दिया गया है, आप चाहें तो Telegram पर जाकर इन नोटिस को प्राप्त कर सकते हैं। आशा करता हूँ वीडियो के माध्यम से आपको कुछ इन्फॉर्मेशन मिली होगी जिसके बारे में आप लोग इन्फॉर्मेशन चाह रहे थे। अब आप लोग इसके बारे में परेशान नहीं होंगे। Thank you.